नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं डेंगू फीवर के बारे में, जिसको डेंगू फीवर भी कहते हैं। अभी क्योंकि मौसम ऐसा है कि डेंगू बहुत फैल रहा है, आ, मतलब यदि हम मध्य प्रदेश की बात करें तो एमपी में ही बहुत ज़्यादा केस देखने को मिल रहे हैं। तो इसी तारतम्य में हमने सोचा कि डेंगू के ऊपर एक वीडियो बनाना चाहिए जिसमें रिजल्ट रिजल्ट ओरिएंटेड जो दवाइयाँ होती है Homeopathy की, वो आपके साथ कुछ दवाइयाँ मैं शेयर करने की कोशिश करूँगा, जिसमें हम जानेंगे कि डेंगू फीवर के जो सिम्टम्स हैं वो सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट उसका क्या है और किन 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 दवाइयों से हम 100% डेंगू फीवर को cure भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले ये जानें कि डेंगू है क्या। डेंगू एक प्रकार का फीवर है जो एक मॉस्किटो के काटने से होता है, मच्छर के काटने से होता है। एडेज जो मच्छर होता है उसके काटने से डेंगू फीवर होता है। अब ये जो मच्छर होता है ये मोस्टली पानी में पनपता है, जहाँ पर पानी रुका हुआ होता है वहाँ पर ये मोस्टली देखा जाता है कि वहाँ पर ये अपनी प्रजनन की क्रिया करते हैं और उसके बाद में संक्रमण फैलाते हैं। अब ये जो मच्छर होता है यदि किसी संक्रमित व्यक्ति को काट लेता है तो वो जो खून जो मच्छर हमारे अंदर से चूसता है तो संक्रमित व्यक्ति का खून ये चूस लेता है और वह संक्रमण उसके अंदर भी आ जाता है, और जब वो किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटता है तो वो संक्रमण उसको दे देता है। मतलब कि एक कैरियर का काम करता है मॉस्किटो। यदि हम इसके इंक्यूबेशन पीरियड की बात करें तो जो इंक्यूबेशन होता है इसका, इंक्यूबेशन मतलब कि यदि आपको डेंगू के मच्छर ने काटा है तो कितने समय बाद आपको सिम्टम नज़र आएंगे। तो मोस्टली देखा गया है कि तीन से चौदह दिन, है ना, तीन दिन से लेकर के चौदह दिन तक जो है इस दरमियान जो है ड्यूरेशन में आपको सिम्टम नज़र आने लग जाएंगे। मतलब यदि आज आपको काटा है तो तीन दिन बाद या फिर चार पाँच दिन, मतलब चौदह दिन तक के पीरियड के अंदर अंदर आपको पता लग जाएगा कि आपको डेंगू है या नहीं है। अब दोस्तों इसकी सिवियरिटी की बात करें तो दोस्तों मोस्टली ये देखा गया है कि आ, इसमें नॉर्मली फीवर तो होता है, पर फीवर जो है बहुत सारी चीज़ों में होता है। आपको मलेरिया में फीवर होता है, आपको टाइफाइड में फीवर होता है, पर डेंगू का फीवर क्या होता है, हाई ग्रेड फीवर होता है, बहुत ज़्यादा तेज जो है फीवर आता है। इसके साथ में इसके अब सिम्टम्स की बात ही हम कर लें तो इसमें हाई ग्रेड फीवर मैंने आपको बताया। सेकेंडली इसमें बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम इसका है जोड़ों में दर्द होना। आपके जो मेजर जॉइंट्स है, बड़े जॉइंट्स है, उसमें बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। किसी किसी सीवियर केस में देखा गया है कि छोटे जॉइंट्स में भी दर्द होता है, मतलब कि आपको जॉइंट का पेन बहुत तेज होता है, इसीलिए इसको जो है ब्रेक बोन फीवर भी कहा गया है। ऐसा फीवर जो हड्डियों को तोड़ दे, तोड़ने जैसा सेंसेशन हो, बस वही फीवर को हम डेंगू फीवर कहते हैं। तो मोस्टली इसमें हाई ग्रेड फीवर आपको मैंने बताया, और सेकेंडली आपको जो है जॉइंट्स में पेन देखने को मिल सकता है। इसके साथ में एसोसिएट सिम्टम ये है कि आपके मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन हो सकता है, क्रैम्पिंग हो सकती है Muscle में, बहुत ज़्यादा अकड़न जकड़न रह सकती है और बहुत तेज़ दर्द हो सकता है Muscle में। तो ये कुछ इसके सिम्टम थे। और सिवियरिटी की बात करें तो एक सिवियरिटी दोस्तों ये आती है कि धीरे धीरे आपको Vomiting होगी, है ना, मितलियाँ आएगी, Nausea, Vomiting के सिम्टम आपको देखने को मिलते रह रहेंगे। एक स्टेज ऐसी आ जाएगी जब आप इसको आ, इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं करवाओगे तो ये फीवर बदल जाता है हेमरेजिक Dengue Fever में। इसका मतलब ये कि आपके जो शरीर के ब्लड के सेल्स हैं, रक्त की कोशिकाएं हैं, उसको ये जो इन्फेक्शन है तोड़ने लगता है, रक्त की कोशिकाएं टूटने लगती है और आपका जो platelet काउंट है, platelet है, वो धीरे धीरे कम होने लगता है। और यही सबसे डेंजरस चीज़ है। यदि हम इसको प्रॉपर तरीके से ना तो प्रिवेंटिव मेडिसिन्स लेते हैं ना क्यूरेटिव मेडिसिन्स लेते हैं, मतलब हम यदि लापरवाही कर दें तो ये हेमरेजिक फीवर में बदल कर जाता है। और हेमरेजिक फीवर में बदलने के कारण क्या होता है, हम हमारे शरीर से ब्लीडिंग होने लगती है, क्योंकि जो platelet काउंट है वो कम हो गया होता है और platelet ही जो है हमारे शरीर में क्लॉटिंग करती है। ब्लड को जब ब्लीडिंग होती है तो ब्लीडिंग को रोकने का काम platelet करती है। तो ये जो प्लेटलेट्स है वो धीरे धीरे कम होने लग जाएंगी, platelet काउंट कम होने लग जाएगा तो आप बहुत सीवियर कंडीशन में पहुंच जाएंगे और यदि उसका प्रॉपर इलाज नहीं हुआ तो व्यक्ति की डेथ भी हो सकती है। तो ये बहुत सीवियर केस भी हो सकता है दोस्तों यदि आपने लापरवाही बरती तो। अब यदि हम बात करें इसकी दवाइयों की, तो दोस्तों दवाइयों में Homeopathy की यदि मैं बात करूं तो Homeopathy में क्योंकि हम सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं, सिम्टम के बेस पे देते हैं, तो हमारे पास बहुत शानदार दवाइयाँ इसकी मौजूद हैं। सबसे पहले दोस्तों सभी को पता है कि यूपेटोरियम Purf है ना, ये दवाई ऐसी है जो आजकल सभी के व्हाट्सएप पे चलती रहती है। सभी को पता है कि यूपेटोरियम Purf जो है वह बहुत अच्छी दवाई है platelet काउंट को बढ़ाने के लिए। तो सबसे पहले यही दवाई है कि यदि आपको जॉइंट्स में पेन हो रहा है, है ना, जो कि Dengue Fever का एक लक्षण है, तो और आपके platelet काउंट भी बढ़ घट रहे हैं, तो आप यूपेटोरियम परफोरेटम को 200 पोटेंसी में इसका Dilution लें, दो दो बूंद आप दिन में दो बार लें, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको इसके देखने को मिल सकते हैं। अब यदि मैं फीवर की बात करूं, आपको बहुत तेज फीवर है, Dengue Fever हो तो हाई ग्रेड फीवर जैसे मैंने बताया, तो आपको बहुत तेज फीवर है तो आप जेल्सीमियम दवाई ले सकते हैं। जेल्सीमियम को 200 पोटेंसी में आपको दो दो बूंद दिन में दो बार लेना है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखे जा सकते हैं दोस्तों। अब यदि मैं बात करूं जॉइंट्स में पेन होने की, आपको बहुत ज़्यादा जॉइंट्स में पेन हो रहा है और आपके मसल्स में भी पे, पेन बना रहता है, तो यदि जॉइंट्स में आपको पूरा पेन हो रहा है और आपकी पूरी बॉडी में बहुत अकड़न जकड़न है, बॉडी में बॉडी एक बहुत हो रहा है, बॉडी में पेन बहुत हो रहा है, तो ब्रायोनिया बहुत अच्छी दवाई है दोस्तों Dengue Fever की।
इस प्रकार का यदि आपको सिम्टम है तो ये कि पूरे शरीर दर्द हो रहा है और स्पेशली जॉइंट्स में भी दर्द होता है, आपको प्यास बहुत लग रही है, तो आपको जो है ब्रायोनिया एल्बा 200 पोटेंसी में दिन में दो दो बार दो दो बूंद करके लेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट देखे जा सकते हैं। अब यदि मैं बात करूँ दोस्तों जॉइंट्स में पेन, तो हमने ब्रायोनिया देख लिया, अब मसल्स में पेन के लिए, तो मसल्स में पेन के लिए जो है आपकी Muscle जो है काफ़ी स्टीफनेस हो गई है, उसमें अकड़न जकड़न जैसी बनी रहती है और फीवर के कारण जो है आप बहुत वीक भी हो गए हैं और मसल्स भी वीक हो गई है, मसल्स में बहुत दर्द होता है, हाथों में जहाँ जहाँ आप देखें जो मेजर्स Muscle होती है हम लोगों की, बड़ी बड़ी मसल्स, उसमें बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इस प्रकार की यदि आपको टेंडेंसी है और यदि आप देखें कि आप जब चलते फिरते हैं तो आपका दर्द कम होता है, पर यदि आप रेस्ट करते हैं, आराम करते हैं, तो आपका दर्द, Muscle का दर्द है वो बढ़ जाता है। तो इस कंडीशन में आपको Rhus Tox लेना है। Rhus Tox को 200 पोटेंसी में दोस्तों आपको दो दो बूंद दिन में दो बार लेंगे, काफ़ी शानदार रिजल्ट इसके देखे जा सकते हैं। अभी दोस्तों यदि हम बात करें कि ये फीवर के कारण जो है आ, आपको वीकनेस बहुत बढ़ बढ़ गई हो, वीकनेस बहुत ज़्यादा रहती है और आपका एच बी काउंट भी कम हो रहा हो, तो आपको यूपेटोरियम Purf. तो लेना ही है क्योंकि वो platelet को बढ़ाएगी, पर इसके साथ में दोस्तों आपको China भी लेना है। China को 200 पोटेंसी में दो दो बूंद दिन में दो बार आपको लेना है। तो इससे क्या होगा, China 200 से आपका फीवर भी कंट्रोल में रहेगा और साथ में जो आपको वीकनेस बनी हुई है वो भी कम होगी और एच बी काउंट भी आपका धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगा। दोस्तों यूँ तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं, मैं एक दो दिन में एक वीडियो लाने की कोशिश करूँगा जिसमें आपको सारी दवाइयों, क्योंकि ये जो दवाइयाँ हैं उसमें कहीं ना कहीं आप आपके सिम्टम देखोगे तो किसी दवाई में दो सिम्टम, किसी में चार सिम्टम आपके मिलेंगे। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि एक दो दिन में वीडियो बन जाए जिसमें आपको जो है कॉम्बिनेशन में बताने वाला हूँ डेंगू फीवर का, कि आप वो कॉम्बिनेशन घर में बना के रख लेंगे तो आपको किसी भी प्रकार की कोई फीवर की या डेंगू जैसे लक्षण होते हैं, चाहे मलेरिया टाइफाइड भी हो, तो वो कॉम्बिनेशन काम कर जाएगा। तो दोस्तों एक ही कॉम्बिनेशन का हम एक दो दिन में बताने वाले हैं आपको, पर आज का जो वीडियो है इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें मैंने डेंगू फीवर के बारे में आपको बताया है, क्या होता है, उसके कारण क्या है और उसका ट्रीटमेंट Homeopathy में क्या क्या है सिम्टमेटिक तरीके से। दोस्तों अब मैं बात करूं आपके सामने तो आपको platelet काउंट बढ़ाने के लिए पपीता के पत्ते का जूस लेना है। अब क्योंकि पपीता के पत्ते के जूस जो है वो हर जगह अवेलेबल नहीं है, तो Homeopathy में एक दवाई आती है दोस्तों Carica papaya. Carica papaya जो है वो जो है अपने पपीता से ही बनी हुई है, पपीता के पेड़ से। तो आपको क्या करना है, Carica papaya मदर टिंचर लेकर के आना है और उसकी 10-10 बूंद जो है दिन में चार बार लेना है, तीन से चार बार। हाफ कप पानी ले लीजिए, उसमें 10 से 15 बूंद आप डाल लेंगे दिन में तीन बार। और यदि आपको platelet काउंट बहुत कम हो गया है तो दिन में चार बार भी आप ले सकते हैं। ये लीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट दोस्तों मिलेंगे।
मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे डेंगू फीवर का एक कॉम्बिनेशन के बारे में। मदर टिंचर का भी कॉम्बिनेशन मैं बताऊंगा आपको, Dilution का भी कॉम्बिनेशन बताऊंगा, जो आप घर पे बना के रखिए ही, क्योंकि यदि किसी भी प्रकार का कोई संक्रमण आपको इस प्रकार का डेंगू का देखने को मिलता है, आप उसको देंगे तो बहुत जल्दी बहुत रैपिडली असर मिलेगा और आपका फीवर तो एक दो दिन में ही उतर जाएगा। और आपकी जो कंडीशन है, चाहे वो जोड़ों में दर्द हो रहा हो, Muscle में पेन हो रहा हो, बॉडी एक हो रहा हो, या Vomiting हो रही हो, या फिर आपको वीकनेस बनी हुई हो, या फिर आपको हेमरेजिक फीवर भी क्यों ना हो गया हो, बहुत जल्दी ठीक होने की क्षमता वो कॉम्बिनेशन रखेगा। तो दोस्तों यूं ही बने रहिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलता हूं आपको। जब तब तक के लिए दोस्तों, आप अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, पड़ोस के बेल आइकन को दबा दीजिए, ऑल सिलेक्ट करना ना भूलिएगा दोस्तों। दोस्तों यदि आप किसी भी प्रकार का कोई कंसल्टेशन चाहते हैं या फिर आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी है और आपसे हमसे आप जो है बातचीत कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, तो आप Instagram पर मुझको मैसेज कर सकते हैं, Facebook पर हमको मैसेज कर सकते हैं। Instagram पर, Facebook पर फॉलो करना ना भूलें दोस्तों, वहाँ पर आप हमसे डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। एक और बात बताना चाहूँगा दोस्तों, आप लास्ट तक रुके हैं, thank you, but आप कभी भी कमेंट बॉक्स में अपना पर्सनल नंबर मुझसे शेयर ना करें, क्योंकि पर्सनल बहुत से लोगों ये है दोस्तों मेरे वीडियोस में पर्सनल नंबर दे देते हैं। पर्सनल नंबर आप बिल्कुल मत दीजिए, या आप Instagram पर, Facebook पर मुझसे बात कीजिए। यदि आपको कंसल्टेशन चाहिए रहता है तो हमारी टीम के द्वारा आपसे नंबर मांगा जाएगा, तभी आप दीजिए, है ना। आपको कमेंट बॉक्स में आपका नंबर नहीं देना है, Instagram पर और Facebook पर हमसे बात करना है। दोस्तों अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कीजिए, सभी लोगों तक शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये फीवर जो है डेंगू फीवर बहुत रैपिडली फैल रहा है, सभी को शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।